तो मुख्यमंत्री योगे आदित्यनाथ भी चुनाव प्रचार करते हुए आज भी दिखाई देंगे क्या कारिक्रम उनका होगा बहुत जल्द से आपको बता देते हैं योगी का राम राज्य संकल्प क्या है देख लीजिए अयोध्या बारबंकी श्रावस्ती बहराईश में वो प्रचार करेंगे आज बारबंकी के कटियारा राम नगर में जनसभा है इसके अलावा बहराईश में भाजपा प्रतियाशी सुरेश्वर के लिए बोट की अपील करेंगे और श्रावस्ती की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर जिला पंचायत ग्राउंड में जनसभा उनकी होने वाली है जिसके लिए तैयारी अंतिम चरण में है इसके अलावा अयोध्या के नरॉली में रैली होने जा रही है जबकि अयोध्या बेही रोड शो करते हुए सियम योगी आदित तैनात को आप देख पाएंगे अयोध्या बहुत ही इस बार के चुनाव के लिए एहम मुद्दा है और अब आज अयोध्या में मुख्य मंत्री योगी आदित तैनात प्रचार के लिए ताकण जोगते हुए दिखाई देंगे फिर को आज अज बड़ा कारेक्रम है प्रचार का और इसकी सीधी जानकारी हमारे संबाद आता नितिनु पाधियाई से ले लेंगे नितिन आज जो सीम योगी का रोड शो है काई कारेक्रम है किस तरह से तैयारी चल रही है वहां तरह है टैयारिया बड़ी जोरों शोरों से चल रही है और हमने 8 बजे के बुलेटिन में दिखा जाता किस तरह से पूरा जो साकित महावेध्ययले से लेकर जो हनुवानगडि का जो रास्ता है चौरा होते हुए और किस तरह से जो राम की पैड़ी है वहां किस तरह से पूरी तरह से भगवा माय हो गया है तस्वीरों में आप दे सकते हैं कि तमाम जो बीजेपी के जंडे हैं वो फैरा रहे हैं पुल मिलाके विकास हो, राश्टरवाद हो, हिंदुत हो, कानून वरस्ता हो और उसके साथी भगवान राम के सहारे 2022 की जो वैतरणी बीजेपी पार करना चाहती है राम की पैडी का ये इलाका, यहां जब साकित माविद्याले से उनका जो कहा जाए जो उनका रोडशो चलेगा, जिसमें कहा जाए बड़ी संक्याम है, संत साथ में रहेंगे बैदिक भंबल उनके साथ में रहेंगे, राम की धुन पर ठिरकते हुए लोग आगे बढ़ेंगे, म्यूजिक चलता रहेगा और उसके बाद यहां राम की पैडी पर हजारों लोगों की शाम को भीड जमा होगी और आगे चलके कारकम है अब देसकते हैं कि यह राम की पैडी का इलाका है, यहां भी इसको पूरी तरह से यह बीजेपी सरकार यहां दीपोस सब कायोजन करती रही है और दीपोस सबसे भी बड़ा चुनावी रोड शो होने जा रहा है तो कुल मिला के कहा जाए, पांच में, छट में और साथ में चरण पर वीजेपी की नज़रे हैं, और ऐसे में हिंदुत के मुद्दे को, राम मंदिर के मुद्दे को और तेजधार देने की वीजेपी की कोशिश है, और यही वज़े है कि एक तरफ मुख्वंत्री योगी और आज शाम को बड़ा कारिकम यहां होने जा रहा है, मुख्वंत्री की बैसे चार जलो में कारिकम है, लेकिन अए उद्या में, अईद्या को लेकर वो लगाता है, चालीस बार वो यहां आए हैं मुख्वंत्री के तौर पर और आब वो यहां की लोगों से जन्शमर्शन मांगेंगे। मिज़ी तमाम कहा जाए जो बड़े संथ हैं उनके रत में सवार रहेंगे। तमाम उनके साथ चलते रहेंगे और मंगल गीत कहाते हैं... बेलकुल और निति देखिए राम मंदिल को भले ही राजविती से परे बताया गया लेकिन इससे इंकार नहीं किया जा सकता कि इस बार के चुनाओ के लिए ये बड़ा मुद्दा है आप नज़र बना के रखी आगे भी आपसे अपडेट लेंगे